नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Satya Excellent channel में। और मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो ITI के छात्रों के लिए, अर्थात वो किसी भी ट्रेड से हो, ITI कर रहे हैं वो किसी भी ट्रेड से हो, ELECTRICIAN से हो, MACHINIST से हो, WIREMAN से हो, TURNER से हो, FITTER से हो या किसी भी ट्रेड से हो, उनके लिए लाया हूँ कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए दोस्तों चलते हैं बिना समय गवाए क्वेश्चन नंबर वन पर। तो हमारा पहला क्वेश्चन है कि three phase induction motor के स्टेटर में उत्पन्न हुआ चुंबकीय क्षेत्र खाली स्थान पर गतिमान होता है। अभी इस क्वेश्चन में पूछा है कि जो three phase induction motor के स्टेटर में उत्पन्न हुआ चुंबकीय क्षेत्र होता है वो किस पर गतिमान होता है। तो ऑप्शन दे दिया है, पहला ऑप्शन दिया है स्लिप गति पर, बी ऑप्शन दिया है तुल्यकालिक गति पर, और सी ऑप्शन दिया है तुल्यकालिक रोटर गति पर, और डी ऑप्शन दिया है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर इसका सी होगा, ये तुल्यकालिक रोटर की गति पर गतिमान होता है, इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न चित्र में एक three phase motor का गति टार्क वक्र दर्शाया गया है, मोटर का प्रारंभिक टार्क है। अब इस चित्र के अनुसार आपको बताना है कि जो मोटर का ये प्रारंभिक टार्क पूछा है ये, ये क्या है। तो ये ऑप्शन दे दिया है, अभी ये दे दिया है ऑप्शन आपको, इसमें प्रारंभिक टार्क पूछा है तो ये एक दो तीन चार। अब इसमें बताना है कि आपके ये प्रारंभिक टार्क कौन है। तो ये जो प्रारंभिक टार्क है ये ऑप्शन नंबर ये सही है, अर्थात ये इसका प्रारंभिक टार्क है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, त्रिकलीय प्रेरण मोटर का स्लिप बलाघूर्ण अभिलक्षण किसके समान होता है। ये जो पूछा है कि जो त्रिकलीय प्रेरण मोटर का जो स्लिप बलाघूर्ण है ये अभिलक्षण किसके समान होता है, अर्थात किस मोटर के समान होता है या जनरेटर के समान होता है। तो ऑप्शन दिया है, देखिए ऑप्शन पहले देखते हैं। ऑप्शन दिया है डीसी श्रेणी मोटर के, और बी ऑप्शन दिया है डीसी शंट मोटर के, और जो सी वाला ऑप्शन दिया है जनरेटर के, और डी दिया है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा। तो बी ऑप्शन में दिया है डीसी शंट मोटर, तो ये ऑप्शन इसका बी वाला सही होगा। अगला क्वेश्चन है, स्टार्टर का स्विच ऑन करते ही वह तीव्र गति से कंपन करने लगता है, इसका संभावित कारण है। अब ये कारण इसमें पूछा है, अर्थात ये रीजन की बात की है कि स्टार्टर का जब स्विच ऑन करते हैं तो वह तीव्र गति से कंपन करने लगता है, इसका स्वाभाविक कारण है। अब ऑप्शन पहले देख लेते हैं, उसके बाद आंसर का पता लगा देंगे। तो ये ऑप्शन दिया है उच्च वोल्टता, और बी ऑप्शन दिया आर्मेचर व योक के बीच धूल उपस्थित होना तथा उच्च वोल्टता, और इस सी वाला ऑप्शन दिया है कि निम्न वोल्टता तथा सिंगल फेजिंग, और डी ऑप्शन दिया है आर्मेचर व योक के बीच धूल उपस्थित होना तथा निम्न वोल्टता। तो दोस्तों इस ऑप्शन को देखते हुए हमको पता चलता है कि ऑप्शन नंबर इसका डी हमारा सही होगा, क्योंकि आर्मेचर व योक के बीच धूल उपस्थित होने के तथा निम्न वोल्टता के कारण संभावित कारण, अर्थात ये संभावित कारण है कि कंपन करने लगता है। तो ये ऑप्शन हमारा डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है, जिस मोटर को सबसे कम अनुरक्षण की आवश्यकता होती है वह मोटर है। अब ये कई मोटर का नाम दे दिया है और इसमें पूछा है कि किस मोटर को सबसे कम अनुरक्षण की आवश्यकता होती है। क्वेश्चन का सेंस ये है। तो ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन दिया है डीसी शंट मोटर, और बी ऑप्शन दिया है डीसी सीरीज मोटर, और सी ऑप्शन दिया है स्लिप रिंग induction motor, और डी ऑप्शन दिया है स्क्वायरल केज induction motor. अब ये दोस्तों देखिए, अब इसमें आपको सही आंसर पता करना है। तो ये इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। तो ये डी वाला ऑप्शन हमारा सही हुआ, स्क्वायरल केज induction motor. अगला क्वेश्चन है, कॉन्टैक्टर खाली स्थान दिया है के द्वारा प्रचलित होता है। अब ये कॉन्टैक्टर पूछा है कि किसके द्वारा प्रचलित होता है, तो आप ऑप्शन दे दिया है, पहला ए ऑप्शन दिया है योक, और बी ऑप्शन दिया है चुंबकीय कुंडली, और सी ऑप्शन दिया है स्विचिंग संयोजक, और डी दिया है आर्मेचर। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, स्विचिंग संयोजक। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई three phase motor केवल दो फेज पर प्रचलित की जाए तो यह प्रक्रिया सिंगल फेज फेजिंग कहलाती है। इस प्रक्रिया में मोटर अनंत, अभी ये पूछा है, ये क्वेश्चन अधूरा है लेकिन आंसर इसका मिल जाएगा इसी ऑप्शन में। तो ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन ए दिया है फूक जाएगी अर्थात जल जाएगी, और बी ऑप्शन दिया है लोड नहीं उठाएगी, और सी ऑप्शन दिया है तीन गुनी घूर्णन गति पर चलेगी, और डी ऑप्शन दिया है इसका उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका क्वेश्चन एक बार और देख लेते हैं। क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है। क्वेश्चन ये पूछा है कि यदि कोई three phase motor, मोटर है केवल उसे दो फेज पर प्रचलित की जाए अर्थात उसे चलाई जाए तो यह प्रक्रिया सिंगल फेजिंग कहलाती है। तो इस प्रक्रिया में मोटर अनंत अर्थात ये चलेगा या नहीं चलेगा या इस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन के अनुसार तो ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, तीन गुनी घूर्णन गति पर चलेगी अर्थात ये चलेगी लेकिन इसकी तीन गुना गुनी घूर्णन गति पर चलेगी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन है, चार pole squirrel cage induction motor के रोटर की घूर्णन गति जीरो दशमलव जीरो सेवन स्लिप पचास हर्ट्ज होगी। तो ये जो पूछा है क्वेश्चन कि जो चार पोल की स्क्वायरल केज induction motor के रोटर की घूर्णन गति जीरो दशमलव जीरो सात स्लिप है और पचास हर्ट्ज है, तो इसका आर एस मान कितना होगा। तो ऑप्शन दे दिया है, देखिए ऑप्शन दे दिया है तेईस दशमलव दो पाँच आर पी एस और बी ऑप्शन दे दिया है चौबीस दशमलव चार आठ आर पी एस और सी ऑप्शन दिया है पच्चीस दशमलव छः पाँच आर पी एस और डी ऑप्शन दिया है तीस दशमलव दो पाँच पी एस। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ये पच्चीस दशमलव छः पाँच। वैसे जो आरपीएम में होता है, अब ये दिया है आरपीएम, आरपीएम में अक्सर होता है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कम क्षमता वाले induction motor के लिए खाली स्थान प्रयोग किया जाता है। अब ये कम क्षमता की बात कर रहा है, तो कम क्षमता वाले induction motor के लिए प्रयोग किया जाता है। अब ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन दिया है इसका कम auto transformer starter, B option दिया है स्टार डेल्टा स्टार्टर और इसका जो सी ऑप्शन दिया है स्टेप डाउन या स्टेप रहेगा स्टेप डाउन transformer और इसका जो डी ऑप्शन है डी ओ एल स्टार्टर है, D O L starter. D O L का मतलब होता है डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर आपका होगा ये ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा, डी डी ओ एल स्टार्टर। तो इसका डी ऑप्शन हमारा सही हुआ। अब अगला क्वेश्चन है, कॉन्ट्रैक्टर के मुख्य संयोजकों की तुलना में सहायक संयोजन अर्थात एक्सिलरी कॉन्टैक्ट वहन करते हैं। अब ये एक्सिलरी की बात कर रहा है अर्थात बाहरी स्रोत की बात कर रहा है कि वहन कॉन्टैक्ट होते हैं। तो ऑप्शन दे दिया है उच्च भार और बी ऑप्शन दिया है निम्न वोल्टता और सी ऑप्शन दिया है निम्न धारा और डी है आंतरिक शक्ति। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर इसका डी होगा, आंतरिक शक्ति। तो ये डी वाला ऑप्शन हमारा सही हुआ। अब अगला क्वेश्चन है, चुंबकीय ओवरलोड रिले की तुलना में ऊष्मीय ओवरलोड रिले। अभी ऑप्शन देखिए क्या दिया है, ऑप्शन दिया है अधिक तीव्र होती है और बी ऑप्शन दिया है आकार में बड़ी होती है और सी दिया है अधिक धीमी होती है और डी ऑप्शन दिया है आकार में छोटी होती है। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, अधिक धीमी होती है। तो ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही है, अधिक धीमी होती है। अब अगला क्वेश्चन है, Three phase D O L starter में न्यूनतम निम्न संख्या में संयोजक होने चाहिए। अब ये संख्या दे दिया, अब इसमें जो संयोजक पूछा है कि कितने होने चाहिए। अब ये बात किया है डी ओ एल, अब मैं ऊपर बता चुका हूँ इसका पूरा नाम डी ओ एल का, अर्थात फिर बता देता हूँ डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर। तो इसमें जो पूछा है कि संयोजक होने चाहिए, ये निम्न में दे दिया है, जैसे निम्न में ऑप्शन दिया है two N O two N C और बी ऑप्शन दिया है थ्री एन ओ और सी ऑप्शन दिया है three N O two N C और डी ऑप्शन दिया है फोर एन ओ। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा, फोर एन ओ। तो ये हमारा डी वाला ऑप्शन सही है, फोर एन ओ। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है डी ओ एल स्टार्टर प्रचलित three phase induction motor की शॉर्ट सर्किट अवस्था के लिए, अब ये शॉर्ट सर्किट अवस्था के लिए क्या प्रचलित होगा, अर्थात ये, ये पूछा है कि कौन सा कॉइल प्रचलित होगा इस शॉर्ट सर्किट induction motor की अवस्था के लिए। तो ऑप्शन दे दिया N B C, N B C का मतलब होता है नो बोल्ट कॉयल उपलब्ध होती है। अब ये ए ऑप्शन दे दिया है एन बी सी उपलब्ध होती है और बी ऑप्शन दे दिया है ओ एल सी उपलब्ध होती है और सी ऑप्शन दिया है बैक ऑफ फ्यूज उपलब्ध होती है और डी ऑप्शन दे दिया अर्धचालक उपलब्ध होती है। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका, ये तेरहवां का क्वेश्चन है, इसका जो सही आंसर होगा ये डी वाला ऑप्शन सही होगा, अर्धचालक उपलब्ध होता है। अगला क्वेश्चन है अब three phase two H P अर्थात थ्री हार्स पावर चार सौ पंद्रह वोल्ट पचास H H Z squirrel cage induction motor की पूर्ण लोड की धारा आई लगभग होती है। अब ये लगभग में पूछा है कि कितनी होती है या, तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन पहले देख लेते हैं। ऑप्शन है दिया है थ्री एम्पियर, बी ऑप्शन दे दिया है चार दशमलव पाँच एम्पियर और सी दे दिया है छः एम्पियर और डी दे दिया सात दशमलव पाँच एम्पियर। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर ए सही होगा थ्री एम्पियर। अब इसमें आई का मान होगा थ्री एम्पियर। अब अगला क्वेश्चन है three phase squirrel cage induction motor की रनिंग घूर्णन गति करती है। अब ये पूछा है कि three phase squirrel cage induction motor की रनिंग घूर्णन गति होती है। अब ऑप्शन देखिए, ऑप्शन दिया है तुल्यकालिक गति के तुल्य, बी ऑप्शन दिया है तुल्यकालिक गति से अधिक और सी ऑप्शन दिया है तुल्यकालिक गति से आधी और डी ऑप्शन दिया है तुल्यकालिक गति से कम। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर डी सही होगा, तुल्यकालिक गति से कम। तो ये ऑप्शन हमारा डी सही है।
अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बताने से पहले दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर आपको इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं सोलहवां क्वेश्चन पर। सोलहवां क्वेश्चन है, जब एक three phase induction motor को डीओएल स्टार्टर से चालू किया जाता है तो प्रारंभिक धारा होती है। अब ये प्रारंभिक धारा की बात कर रहा है कि जो three phase induction motor में डीओएल स्टार्टर से चालू जब किया जाता है तो प्रारंभिक धारा क्या होती है। ऑप्शन दे दिया है, ऑप्शन ए दे दिया है पूर्ण लोड धारा के तुल्य, बी ऑप्शन दे दिया है पूर्ण लोड धारा की आधी, और सी ऑप्शन दे दिया पूर्ण लोड धारा की दोगुनी, और डी ऑप्शन दे दिया पूर्ण लोड धारा की पाँच से सात गुनी। तो दोस्तों इसमें जो आपका सही आंसर होगा ये सोलहवां क्वेश्चन है, इसका ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। तो ये डी वाला ऑप्शन हमारा सही हुआ। अब अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, three phase induction motor control circuit में एक रिमोट ऑन तथा ऑफ स्विच प्रयोग किए जाएं तो इन्हें किस क्रम में जोड़ा जा सकता है, या क्या पूछ रहा है आपको ऑप्शन के अनुसार पता चल जाएगा। तो देखिए ऑप्शन दे दिया इसका, वर्तमान स्विचेज के श्रेणी में जोड़े क्रम में जोड़े, और बी ऑप्शन दे दिया वर्तमान स्विचेज के समांतर क्रम में जोड़े, और सी ऑप्शन दे दिया ऑन स्विच को वर्तमान ऑन स्विच के समांतर क्रम में तथा ऑफ स्विच को वर्तमान ऑफ स्विच के श्रेणी क्रम में। अब डी वाला ऑप्शन देखते हैं दोस्तों, डी वाला ऑप्शन दिया है ऑन ऑफ ऑन स्विच को वर्तमान ऑन स्विच के श्रेणी क्रम में तथा ऑफ स्विच को वर्तमान ऑफ के स्विच के समांतर क्रम में जोड़ें। तो दोस्तों ये काफ़ी कंफ्यूज क्वेश्चन कर रहा है, लेकिन इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, ऑन स्विच को वर्तमान में और और ऑन स्विच के समांतर क्रम में तथा ऑफ स्विच को वर्तमान तथा ऑफ स्विच के श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो ये ऑप्शन नंबर हमारा सी सही होगा। अब अगला क्वेश्चन है कि एक छः पोल एक छः pole three phase induction motor को तीन प्रतिशत स्लिप पर 400 वोल्ट 50 हर्ट्ज स्रोत से चालू किया जाता है तो रोटर और स्टेटर की सापेक्ष घूर्णन गति होगी। दोस्तों इसको जब हल करेंगे तो इसका जो सही आंसर हो आएगा ये डी वाला ऑप्शन सही होगा, 970 आरपीएम। दोस्तों मैं इस वीडियो में अगर हल करूंगा तो काफ़ी लंबा वीडियो बन जाएगा, इसलिए आप स्वयं हल करें। तो इसका जो ऑप्शन सही होगा ये डी वाला ऑप्शन सही होगा। अब अगला क्वेश्चन है, एसी रिले के चैटरिंग दोष को अब खाली स्थान दे दिया है, प्रयोग करके दूर किया जा सकता है। अब ये एसी रिले की बात कर रहा है, तो इसमें ऑप्शन देखिए, ऑप्शन दिया है यू आकृति की क्रोड, बी ऑप्शन दे दिया है लिमिटेड क्रोड, और सी ऑप्शन दे दिया है चल एवं अचल चुंबकीय भागों की मैचिंग, और डी ऑप्शन दे दिया है शेडिंग कुंडली। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। डी ऑप्शन में दिया है शेडिंग कुंडली, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। अब अगला क्वेश्चन है, हस्तचालित स्टार डेल्टा स्टार्टर में स्टॉप पुश बटन को खाली स्थान दे दिया कि श्रेणी क्रम में संयोजित किया जाता है। तो ये ऑप्शन दे दिया एनबीसी नो बोल्ट कॉयल, और बी ऑप्शन दे दिया ओवरलोड रिले संयोजक, और सी ऑप्शन दे दिया एनबीसी और ओवरलोड रिले संयोजक, और डी ऑप्शन दे दिया एनबीसी और स्टार्ट पुश बटन। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका ये इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, एनबीसी और ओवरलोड रिले संयोजक, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन है, induction motor में विकसित होने वाले घुमाव बल का समानुपाती होता है। तो ये दोस्तों एक बहुत मज़ेदार क्वेश्चन पूछा है, अर्थात बहुत ही इम्पोर्टेंट भी क्वेश्चन है कि induction motor में विकसित होने वाला घुमाव बल समानुपाती होता है, अर्थात तो घुमाव बल किसके समानुपाती होता है। तो ऑप्शन दे दिया है स्रोत वोल्टता के, और बी ऑप्शन दे दिया है स्रोत वोल्टता स्क्वायर के, और सी ऑप्शन दे दिया है स्रोत वोल्टता अपान टू और के, और डी ऑप्शन दिया है इसका अंडर रूट स्रोत वोल्टता के। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा इसका ये ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा, स्रोत वोल्टता स्क्वायर के, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला क्वेश्चन है, स्लिप रिंग प्रेरणा मोटर की रोटर कुंडलन को प्रतिरोधक से जोड़ने का उद्देश्य है। अब ये पूछा है कि जो स्लिप रिंग होता है उसे प्रेरणा मोटर की रोटर कुंडलन को प्रतिरोधक से जोड़ने का क्या उद्देश्य है। ऑप्शन देखिए, ऑप्शन देखते हैं, स्टार्टिंग धारा को सीमित करना, और बी ऑप्शन दे दिया स्टार्टिंग धारा को बढ़ाना, और सी ऑप्शन दे दिया स्टार्टिंग धारा को सीमित करके स्टार्टिंग घुमाव, और डी ऑप्शन दे दिया उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर बी सही होगा, स्टार्टिंग धारा को बढ़ाना, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए चित्र में किस प्रकार के दोष की जांच दर्शाई गई है। अब ये जो देखिए चित्र दिखाते हैं आपको, ये जो चित्र दिखा रहा है ये चित्र जो है, अब इसमें पूछा है कि ये किस प्रकार की दोष को इंडिकेट करता है अर्थात संकेत संकेत करता है। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन दिखाते हैं आपको। प्रत्येक वाइंडिंग में कंटिन्यूटी की जांच, और बी ऑप्शन दिया है खुले पथ की जांच, और सी ऑप्शन दिया है ग्राउंडर्स के लिए जांच, और डी दिया है प्रत्येक वाइंडिंग के बीच का प्रतिरोध की मान। तो दोस्तों इस चित्र के अनुसार हम बात करेंगे तो ये जो चित्र में जो सही है ये ये वाला ऑप्शन सही होगा, प्रत्येक वाइंडिंग में कंटिन्यूटी की जांच। तो इसका जो सही दोष की जांच दर्शाई गई है ये प्रत्येक वाइंडिंग में कंटिन्यूटी की जांच की दोष की दर्शाई गई है। तो अब अगला क्वेश्चन है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अब चौबीसवां क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। चौबीसवां क्वेश्चन भी चित्र के अनुसार है। देखिए जैसे दिया है, नीचे प्रदर्शित चित्र में वोल्ट मीटर विधि द्वारा three phase motor के टर्मिनल्स के पहचान हेतु संबंध दर्शाए गए हैं। यदि जुड़े टर्मिनल सही हैं तो जैसे चित्र में प्रदर्शित है तो वोल्ट मीटर we to निम्न माप देगी। अब ये चित्र देखिए, जो चित्र दिया है ये चित्र है और ये इसका ऑप्शन दिया है। तो ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए दिया है आपूर्ति वोल्टता 240 वोल्ट, और बी ऑप्शन दे दिया है इसका आपूर्ति वोल्टता से अधिक, और सी ऑप्शन दे दिया आपूर्ति वोल्टता से कम, और डी ऑप्शन दे दिया है शून्य वोल्टेज। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, आपूर्ति वोल्टेज से कम। तो ये हमारा सी ऑप्शन सही है। अब अगला क्वेश्चन है कि एक चार ध्रुवीय एसी मशीन में कुछ विद्युतीय डिग्री निम्नलिखित के बराबर होंगे। अब ये जो पूछा है कि एक चार ध्रुवीय एसी मशीन में कुछ विद्युतीय डिग्री निम्नलिखित के बराबर होंगे, तो ऑप्शन दे दिया 180 अंश, बी दिया है 360 अंश, और सी दिया है 720, और डी दिया है 1080। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो सी ऑप्शन दिया है तीन सात सौ सत्तर, तो ये ऑप्शन आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अगला क्वेश्चन दिया है थ्री कला मोटरों पर एक कलायन अर्थात सिंगल फेज का क्या प्रभाव होगा यदि वह मोटर के परिवर्तन स्टार्टिंग के समय घटित होता है। अब इसका ऑप्शन देखिए, ऑप्शन दे दिया है कि परिवर्तन अर्थात स्टार्टिंग से चुकेगी या स्थगित रुकेगी रहेगी, और बी ऑप्शन दे दिया है धीमी चाल पर चलेगी, और सी दिया है समांतर रूप से चलेगी परंतु भार नहीं उठाएगी, और डी ऑप्शन दे दिया पूर्ण चाल से के लिए चलेगी। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, सामान्य रूप से चलेगी परंतु भार नहीं उठाएगी। तो इसका ऑप्शन ये सी सही है। अब अगला क्वेश्चन है थ्री अगला क्वेश्चन है, थ्री कला अर्थात पाँच हार्स पावर चार सौ पंद्रह वोल्ट पचास एच जेड पिचरी इंजरी प्रेरण मोटर से ली जाने वाली धारा को मॉनिटर करने के लिए आपको अमीटर का संयोजन करना है जो डी ओ एल अर्थात डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर से संबंधित है। मोटर के परिपथ में संयोजित करने के लिए उपयुक्त अमीटर परिसर रेंज है। अब ये रेंज की बात की है तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन दिया है जीरो से तीस अमीटर विस्तृत मापक्रम और बी दे दिया है जीरो से पंद्रह एमीटर रैखिक मापक्रम और सी दे दिया है जीरो से दस एमीटर रैखिक मापक्रम और डी दे दिया है जीरो से पाँच अमीटर विस्तृत मापक्रम। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका, इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, जीरो से दस एमीटर। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, तारा त्रिकोण स्टार डेल्टा स्टार्टर का मुठ जो चित्र में दर्शाया गया है डेल्टा स्थिति में रुकता नहीं है, इसका कारण है। तो ये जो चित्र दिया है, ये ये जो चित्र दिया है ये डे, स्टार डेल्टा स्टार का चित्र है। ये देखिए, ये स्टार डेल्टा स्टार का चित्र है। अब इसमें जो ऑप्शन दिया है, ऑप्शन में देखते हैं क्या दिया है। ऑप्शन में दिया है त्रिकोण डेल्टा स्थिति में प्रवाह कुंडली होल्डिंग कॉयल परिपथ विस्तृत खुला है और बी ऑप्शन दे दिया है प्रग्रह कुंडली को त्रिकोण में विभवांतर नहीं मिलता और सी ऑप्शन दे दिया त्रिकोण स्थिति में मोटर टर्मिनल संयोजन नहीं है और डी ऑप्शन दे दिया है ऐसा संयोजन है जो जो कि प्रगाढ़ कुंडली तारा परिपथ में काम करेगी परंतु त्रिकोण में नहीं। तो दोस्तों इसमें जो सही आपका आंसर होगा, ये जो चित्र के देखने के अनुसार, तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा ये ये बी वाला ऑप्शन सही होगा, प्रगाढ़ कुंडली को नियंत्रित में विभवांतर नहीं मिलता, तो ये हमारा बी ऑप्शन सही हुआ। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अर्थात उनतीसवां क्वेश्चन है कि प्रवर्तक अर्थात संपर्क स्टार्टर कॉन्टैक्ट्स या तो उनकी स्थिति के लिए या उनके प्रकार के लिए सूचित किए जाते हैं। ऐसी स्थिति में सामान्य समृद्ध एनसी संपर्क का तात्पर्य है कि वे, अब ऑप्शन दे दिया है रिले की सभी अवस्थाओं में समृद्ध स्थिति में है और बी ऑप्शन दे दिया है विपरीत है जब रिले कुंडली उत्तेजित नहीं है और सी ऑप्शन दे दिया है कि वितरित है जब रिले कुंडली उत्तेजित है और डी ऑप्शन दे दिया है कि समृद्ध है जो रिले कुंडली उत्तेजित है। तो दोस्तों इसका कुछ आंसर है कुछ अजीब किस्म का है और कंफ्यूज भी कर रहा है, तो लेकिन इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर सी ही सही होगा। विपरीत है, विपरीत है जब रिले कुंडली उत्तेजित है, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अब अगला क्वेश्चन है कि नियंत्रण परिपथ में विभिन्न प्रकार के रिले प्रयोग किए जाते हैं। ये नियंत्रण की आवश्यकताओं के अनुरूप पूर्व निर्धारित अवस्थाओं में प्रचलित होते हैं। कुछ रिले विलंबित समय पर प्रचलित होने में सक्षम, सक्षम होते हैं। निम्नलिखित में से किस कौन सी समय विलंब रिले के रूप में प्रयुक्त होती है? अब ऑप्शन दे दिया और इसमें विलंब रिले का नाम पूछा है कि कौन सा विलंब रिले के रूप में प्रयुक्त होता है। तो ऑप्शन दे दिया है रीड रिले, बी दिया ऑप्शन विद्युत चुंबकीय रिले और सी ऑप्शन दे दिया है क्लैपर प्रकार की आर्मेचर रिले और डी दिया है तापीय रिले। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा, ये जो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा, तापीय रिले। ये तापीय रिले अर्थात ये डी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रेरण मोटर का कार्य सिद्धांत किसके समान होता है? यह जब प्रेरण मोटर की बात किया कि प्रेरण मोटर का कार्य सिद्धांत किसके समान होता है, ऑप्शन दे दिया है कि तुल्यकालिक मोटर, बी ऑप्शन दे दिया यूनिवर्सल मोटर और सी ऑप्शन दे दिया है त्रिकलीय transformer और डी दे दिया है स्ट्रांगे मोटर। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, त्रिकलीय transformer. अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि तीन अर्थात 120 अंश पर विस्थापित कुंडलियों में तीन केज सप्लाई देने पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र होगा। ऑप्शन दे दिया कि स्थिर, बी ऑप्शन दे दिया प्रत्यावर्ती और सी दे दिया घूर्णीय और डी दे दिया स्पंदित। तो दोस्तों इसमें जो सही आपका आंसर होगा, ये जो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी होगा घूर्णीय, घूर्णीय, इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अब अगला क्वेश्चन है कि यदि त्रिकलीय प्रेरण मोटर स्लिप यस पर गति कर रही है तो रोटर की कॉपर हानि तुल्य होगी। ऑप्शन दे दिया कि वन माइनस एस गुणे रोटर इनपुट और बी ऑप्शन दे दिया कि वन प्लस एस गुणे रोटर इनपुट और सी ऑप्शन दिया है कि एस गुणे रोटर इनपुट और डी दे दिया है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। सी दिया है कि एस गुणे रोटर इनपुट, तो ये आपका सी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, रोटर शाफ्ट की धातु होती है। अब ये पूछा है कि रोटर किस शाफ्ट की धातु होती है, जो रोटर की शाफ्ट होती है वो किस धातु की होती है।
तो ऑप्शन दे दिया कि ढलवा लोहा, बी ऑप्शन दे दिया माइल्ड स्टील, और सी ऑप्शन दे दिया कि हाई स्पीड स्टील, और डी ऑप्शन दे दिया कि सिलिकॉन स्टील लेमिनेशन। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका, ये चौंतीस का क्वेश्चन है, इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर बी सही होगा, माइल्ड स्टील। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रेरणा मोटर पर लगातार भार बढ़ाने पर मोटर का शक्ति गुणक। अब आपसे दे दिया है, इतना ही क्वेश्चन दिया है। देखिए क्वेश्चन दिया है कि प्रेरणा मोटर पर लगातार भार बढ़ाने पर मोटर का शक्ति गुणक। अब इसका बिना ऑप्शन जाने हम आंसर नहीं बता पाएंगे, तो पहले ऑप्शन देखिए। ऑप्शन दिया लगातार बढ़ता जाता है और इकाई हो जाता है, और बी ऑप्शन दे दिया कि पूर्ण भार तक बढ़ता जाता है उसके पश्चात कम हो होने लगता है, और सी ऑप्शन दिया लगातार कम हो जाता है, और डी ऑप्शन दे दिया है कि अप, अपरिवर्तित रहता है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर बी सही होगा, पूर्ण भार तक बढ़ता जाता है उसके पश्चात कम होने लगता है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रेरणा मोटर में प्रायः रोटर खांचों को तिरछा बनाया जाता है। जो प्रेरणा मोटर होता है उसके जो रोटर के खांचा होता है उसको तिरछा बनाया जाता है। अब इसमें पूछा है कि इसका क्या लाभ है। अब ये लाभ की बात पूछा है तो इसका क्या लाभ है। ऑप्शन देखिए, ऑप्शन दिया है ताम्र बचत, बी ऑप्शन दिया कि लौह हानियों में कमी, और सी ऑप्शन दे दिया है मोटर में शोर कम करना एवं मोटर के लाक होने की प्रवृत्ति समाप्त करना, और डी दे दिया कि भंवर धारा कम करना। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा आपका ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, मोटर में शोर कम करना एवं मोटर के लाक होने की प्रवृत्ति समाप्त करना। ये जो मोटर में तिरछा खांचा जो होता है ये मोटर में शोर कम करने के लिए होता है और लाक होने की प्रवृत्ति को समाप्त करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन दिया है कि प्रेरणा मोटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। अब ये सिद्धांत की बात कर रहा है कि प्रेरणा मोटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन दिया कि विद्युत चुंबकीय प्रेरणा, और बी ऑप्शन दे दिया कि स्व प्रेरणा, और सी दिया लेंज सिद्धांत, और डी दे दिया उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर ए सही होगा कि वैद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर प्रेरणा मोटर सिद्धांत, प्रेरणा मोटर जो सिद्धांत पर कार्य करता है ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि तुल्यकालिक गति एवं वास्तविक गति का अंतर कहलाता है। अब ये पूछा कि जो तुल्यकालिक गति एवं वास्तविक गति का अंतर कहलाता है। ऑप्शन दे दिया कि नियमन, और बी ऑप्शन दिया कि स्लिप गति, और सी दिया है बैकलैश, और डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, स्लिप गति।
अगला क्वेश्चन है, प्रेरणा मोटर की कुंडली हेतु स्टेटर किस धातु का बनाया जाता है? अब ये पूछा है कि जो प्रेरणा मोटर की कुंडली होती है स्टेटर की, वो किस धातु का बनाया जाता है और ये स्टेटर किस धातु का बनाया जाता है। तो ऑप्शन दे दिया कि कार्बन, बी ऑप्शन दिया स्टेनलेस स्टील और सी दिया सिलिकॉन स्टील लेमिनेशन और डी दिया है ताम्र लेमिनेशन। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा है आपका, जो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, सिलिकॉन स्टील लेमिनेशन। तो इसका जो सही आंसर है ये सी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रेरणा मोटर का प्रारंभिक बल आघूर्ण समानुपाती होता है। ऑप्शन ए दिया है कि ई सप्लाई वोल्टेज के समानुपाती होता है और बी ऑप्शन दे दिया कि ई स्क्वायर के और सी दे दिया कि one upon two E square के और डी दे दिया अंडर रूट ई के। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ऑप्शन नंबर इसका सॉरी बी सही होगा, बी वाला ऑप्शन सही होगा। तो इसका जो ऑप्शन सही होगा ये बी वाला ऑप्शन सही है, ये ई स्क्वायर के समानुपाती होता है, तो ऑप्शन इसका बी सही है। अगला क्वेश्चन है, एक त्रिकलीय स्लिप रिंग प्रेरण मोटर का रोटर होता है। अब ये पूछा कि एक त्रिकलीय स्लिप रिंग मोटर का प्रेरण मोटर का रोटर होता है। ऑप्शन दे दिया कुंडलित, बी ऑप्शन दिया है लघुपथित और सी दिया है डबल केज और डी दिया है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा इसका ए वाला ऑप्शन सही होगा, कुंडलित होता है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। और दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आप हमारे यूट्यूब पर चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचता रहे। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं अगला क्वेश्चन पर, अर्थात बयालीसवां क्वेश्चन पर। बयालीस क्वेश्चन है, यदि प्रेरणा मोटर की वास्तविक गति एन आर तथा तुल्यकालिक गति एन एस हो तब मोटर की स्लिप होगी। ऑप्शन दे दिया है N S minus N R और बी ऑप्शन दिया है N S minus N R upon N S और सी ऑप्शन दिया है N R minus N S upon N R और डी ऑप्शन दे दिया कि वन माइनस एन एस। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा, इसका जो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। बी दिया है N S minus N R upon N S, तो इसका बी वाला ऑप्शन सही है। अब अगला क्वेश्चन है कि रोटर दक्षता होती है। अब ये रोटर की दक्षता पूछा है तो ऑप्शन दे देखिए, ऑप्शन दिया है कि rotor input upon rotor output और बी ऑप्शन दे दिया है rotor output upon rotor input और सी ऑप्शन दे दिया है रो, rotor input upon one plus rotor output और डी ऑप्शन दे दिया है rotor output upon one plus rotor input. तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर बी सही होगा, rotor input upon one plus rotor output. तो ये जो सही आंसर है, सॉरी दोस्तों इसका बी वाला ऑप्शन सही होगा, rotor output upon rotor input, तो इसका बी ऑप्शन सही है।
अब अगला दोस्तों देखते हैं क्वेश्चन, गलतियां तो होती ही रहती है। तो अगला क्वेश्चन है कि प्रेरणा मोटर में अधिकतम दक्षता प्राप्त होती है, अर्थात जब प्रेरणा मोटर जब चलता है तो उस समय अधिकतम दक्षता प्राप्त होती है। ऑप्शन ए दिया है चल हानियाँ अचल हानियाँ, और बी ऑप्शन दे दिया अचल हानियाँ इज ग्रेटर देन चल हानियाँ, और सी दिया है चल हानियाँ इजकल टू अचल हानियाँ, और डी ऑप्शन दिया है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा, चल हानियाँ इजकल टू अचल हानियाँ। तो ये चल हानियाँ अचल हानियाँ के बराबर होती है। अब पैंतालीसवां क्वेश्चन है, त्रिकलीय प्रेरण मोटर का शक्ति गुणांक लगभग होता है। अब ये पूछा है कि जो त्रिकलीय प्रेरण मोटर होता है उसका शक्ति गुणांक लगभग कितना होता है। तो ये दोस्तों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन दिया है कि इकाई, और बी ऑप्शन दिया है जीरो दशमलव आठ पश्चगामी, और सी ऑप्शन दिया है जीरो दशमलव आठ अग्रगामी, और डी दिया है शून्य पश्चगामी। तो दोस्तों इसमें जो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। बी ऑप्शन दिया है कि जीरो दशमलव आठ पश्चगामी, तो ये ऑप्शन नंबर इसका बी सही है। अब अगला क्वेश्चन है, प्रेरणा मोटर की गति नियंत्रण की जाती है। जो प्रेरणा मोटर होता है उसकी गति नियंत्रण कैसे की जाती है। ऑप्शन दिया है इसका फ्लक्स नियंत्रण द्वारा, बी ऑप्शन दिया आर्मेचर प्रतिबाधा और नियंत्रण द्वारा, और सी दिया ध्रुव की संख्या परिवर्तित करके, और डी दिया उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तो सी दिया है ध्रुव की संख्या परिवर्तित करके, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अब अगला क्वेश्चन है, तुल्यकालिक गति पर प्रेरणा मोटर की स्लिप कितनी होती है। अब ये तुल्यकालिक गति की बात करा है कि तुल्यकालिक गति पर प्रेरणा मोटर की स्लिप कितनी होती है। तो इसका जो ऑप्शन दिया है कुछ इस तरह दिया है कि एक, शून्य, जीरो दशमलव पाँच और डी दिया है दो। तो इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर बी सही होगा, शून्य होता है, अर्थात तुल्यकालिक गति की प्रेरणा मोटर की स्लिप शून्य होती है। अगला क्वेश्चन है, एक प्रेरणा मोटर को एफ आवृत्ति पर विद्युत धारा सप्लाई की जाती है, रोटर में प्रेरित धारा की आवृत्ति होगी। अभी आवृत्ति की बात पूछा है, ऑप्शन दे दिया है एफ, बी ऑप्शन दे दिया एफ अपान एस, और सी दे दिया है कि एस एफ, और डी दिया है एस स्क्वायर एफ। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, एस एफ आवृत्ति होती है। तो इसका जो ऑप्शन है ये सी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है कि प्रेरणा मोटर की गति, अब इतना ही क्वेश्चन दिया है, अब ऑप्शन के अनुसार चलते हैं। ऑप्शन दिया है तुल्यकालिक गति के तुल्य होती है, और बी ऑप्शन दिया है जीरो दशमलव पाँच गुणे तुल्यकालिक गति, और सी ऑप्शन दिया है तुल्यकालिक गति गुणे वन माइनस एस, और डी दिया है स्लिप गुणे तुल्यकालिक गति। तो दोस्तों इसमें जो सही आपका आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर सी सही होगा, तुल्यकालिक गति। तो ये हमारा सी वाला ऑप्शन सही है।
अब अगला क्वेश्चन है कि प्रेरण मोटर का प्रारंभिक बल आघूर्ण अधिक किया जाता है। अब ये जो पूछ रहा है कि प्रेरण मोटर का आरंभिक सॉरी प्रारंभिक बल आघूर्ण अधिक किया जाता है। ऑप्शन दे दिया है कि रोटर प्रतिबाधा बढ़ाकर, और बी दिया है रोटर प्रतिरोध बढ़ाकर, और सी दिया है स्टेटर प्रतिघात बढ़ाकर, और डी दिया है स्टेटर प्रतिरोध कम करके। तो दोस्तों ये जो ऑप्शन के अनुसार चलेंगे तो ऑप्शन नंबर इसका जो बी वाला ऑप्शन है रोटर प्रतिरोध बढ़ाकर, तो ये ऑप्शन हमारा सही होगा। तो ये ऑप्शन हमारा सही है, बी ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है कि प्रेरणा मोटर की दक्षता लगभग होती है। तो जो प्रेरणा मोटर की दक्षता होती है वो कितनी होती है? ऑप्शन दे दिया है पचास प्रतिशत से सौ साठ प्रतिशत, और बी दिया है अस्सी प्रतिशत से नब्बे, और सी दे दिया है तीस प्रतिशत से चालीस प्रतिशत, और डी दिया है सौ प्रतिशत। तो दोस्तों इसका आंसर बताने से पहले आपको बताना चाहता हूँ कि ये इस वीडियो में आपको इतने ही क्वेश्चन मिलेंगे, और अगर आगे तक हमारी वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें, और जितना हो सके उतना अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों, अब आते हैं क्वेश्चन पर, तो इसका जो सही आंसर होगा ये ऑप्शन नंबर बी सही होगा, अस्सी से नब्बे प्रतिशत। तो इस ऑप्शन हमारा बी सही होगा। तो चलिए दोस्तों अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।